Good morning class ninth student. आज हम आप लोगों को टेक्स्ट बुक का सबक नंबर तीन, पेज नंबर ट्वेंटी, नादान दोस्त पढ़ा रहे हैं। सभी तलबा ध्यान से सुनें और समझें। नादान दोस्त। केशु के घर में एक कारनस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दे दिए थे। केशु और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े गौर से चिड़िया को वहाँ आते जाते देखा करते। सवेरे दोनों आंख मलते कारनस के सामने पहुँच जाते और चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहाँ बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को न मालूम क्या मज़ा मिलता था। दूध और जलेबी की भी सुध नहीं रहती थी। दोनों के दिल में तरह तरह के सवालात उठते। अंडे किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई न था। न अम्मा को घर के काम धंधे से फुर्सत थी, न बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे लिया करते थे। श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चे निकल कर फुर से उड़ जाएंगे? केशु आलिमाना गुरूर से कहता, हाँ रे पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ जाएंगे? श्यामा बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी? केशु इस पेचीदा सवाल का जवाब कुछ न दे सका था। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की ख्वाहिश तहकीकात दिन ब दिन बढ़ती जाती थी। अंडों को देखने के लिए वो बेताब हुआ। उन्होंने कयास किया, अब बच्चे ज़रूर निकल आए होंगे। बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने खड़ा हुआ। चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे। गरीब बच्चे भूख के मारे चूं चूं करके मर जाएंगे।
इस मुसीबत का अंदाज़ा करके दोनों ने फैसला किया कि कारनस पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़ियों को चारे के लिए कहीं उड़कर न जाना पड़ेगा। केशु, नहीं तब क्यों जाएगी? श्यामा, क्यों भैया, बच्चों को धूप न लगती होगी? केशु का ध्यान उस तकलीफ़ की तरफ़ न गया था। बोला, ज़रूर तकलीफ़ होती होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर साया भी नहीं है। आखिर ये फैसला हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। पानी की प्याली और चावल रख देने की तजवीज़ मंजूर हो गई। दोनों बच्चे बड़े शौक से काम करने लगे। श्यामा माँ की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल लाई। केशु ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ करके उसमें पानी भरा। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए? फिर ऊपर बगैर छड़ियों के ठहरेगा कैसे? ऊपर छड़ियाँ खड़ी कैसे होंगी? केशु बड़ी देर तक उसी उधेड़ बुन में रहा। आखिर उसने ये मुश्किल भी हल कर ली। श्यामा से बोला, जाकर कोरा फेंकने वाला फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ, अम्मा को मत दिखाना। श्यामा दौड़ कर टोकरी उठा लाई। केशु ने उसके सुराख में थोड़ा सा कागज़ ठूंस दिया और टोकरी को एक टहनी से लटका कर बोला, देख, ऐसे ही घोंसले पर उसकी आर करूँगा ताकि धूप न लग पाए। श्यामा ने दिल में सोचा, भैया कैसे चालाक हैं। गर्मी के दिन थे, बाबूजी दफ्तर गए हुए थे। माँ दोनों बच्चों को सुलाकर खुद सो गई थी, लेकिन दोनों बच्चों की आंखों में नींद कहाँ। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके आंखें बंद किए मौके का इंतज़ार कर रहे थे। जो ही मालूम हुआ कि अम्मा जी अच्छी तरह सो गई है तो दोनों चुपके से उठे और बहुत आहिस्ता आहिस्ता से दरवाजे की छिटकिली खोलकर बाहर निकल आए और अंडों की हिफाजत की तैयारियां में लग गए। फ़कत वस्सलाम।